Good morning बच्चो, बच्चो जोग्रफी की इस ओनलाइन क्लास के सेशन में आज हमारा जो टॉपिक है वो है चक्रवात की संकल्पना और उसका वर्गीकरण यानि साइक्लोन, कंसेप्ट और प्लासिफिकेशन हमारी जो जलवायू विज्ञान है, उस जलवायू विज्ञान के अंतरगत चक्रवातों का कंसेप्ट एक बहुत ही विशेश महतुर कंसेप्ट है हम जानते हैं कि वैश्विक स्थर पे या किसी छित्रे स्थर पे भी जलवायू और मौसम को ब्रभावित करने वाले जो विभिन्य तत्व हैं उसमें चक्रवात क्लायमेटिक एक्स्ट्रीम्स के रूप में क्लासिफाय होता है climate extremes जिसको हम कहते हैं कि सामाने से ये अलग तरह की घटना है चक्रवातों का जो concept है जो जो पूरा chapter है ये air mass front के chapter से बहुत ज़्यादा associated है तो जो भी चात्र पहले बार इस chapter को देख रहे हैं उनको पहले air mass का concept पढ़ना चाहिए फिर front का उसी के उपर ही construct करके हम cyclones पढ़ते हैं तो शुरॉत करते हैं आज के इस class है इसमें हम चक्रवातों से जोड़ी हुई बहुत सारी मोल विशिष्टाओं का अध्यन करेंगे हम देखेंगे कि किस परकार चक्रवात बनते हैं चक्रवात का अर्थ क्या होता है और कितने प्रकार के होते हैं तो आपके सामने एक बड़ी ही अच्छी aerial view है एक cyclone की तो आप देखेंगे कि यहाँ पर यदि हम visualize करें तो जो wind pattern है जो हम cloud से demarket कर पा रहे हैं यह circular movement कर रहे है यह आपके सामने एक tropical cyclone है और यह tropical cyclone जो है वो whistling in nature होता है एक घुमाओदार wind pattern होता है जिसके बीच वाला जो area है यदि आप यह देख पाएं यह बीच में जो एक area है इसको eye of cyclone कहते हैं और यह काफी बड़े area को प्रभावित करता है तो हम आज की session में यह देखेंगे किस परकार चक्रवातों का लिर्माण होता है तो शुरुआत करते हैं हम जानते हैं बच्चों के हमारी धर्ती पर जो तापमान है जो उर्जा है वो असमान रूप से वित्रित होती है ना केवल जो हमारे अक्षान्स है उनके रूप में बलकि यदि हम देखें तो हमारी धर्ती पर जो जमीन और पानी है उसके असमान वित्रिन के कारण भी उर्जा असमान रूप से बटी होती है सामान ये तोर पर तापमान को समान रूप से बाटने में पवनों और हमारी महास्वग्रिय धाराओं का बहुत एहम युगदान होता है परन्तु कई बार जब असमानता, उर्जा की असमानता काफी व्यापक हो जाती है तो चक्रवातों के रूप में क्लामेटिक एक्स्ट्रीम्स का निर्मान होता है ये चरम घटनाए होती है, जो हमेशा नहीं होती है, कभी-कभी होती है तो जो क्लामेटिक एक्स्ट्रीम्स हैं, चक्रवात हैं, मोल रूप से ये धर्ती पर ऊजाके समान रूप से वितरन को प्रमोट करते हैं, बढ़ावा देते हैं और चरम इवेंट है, यानि ये डेली नहीं होती, वन्स इन अ टाइम होती है, और बहुत ही इंपोर्टन होती है तो जलवाईव वग्यानिकों के लिए पढ़ना भी इन एक्स्ट्रीम इवेंट के अध्यन भी बहुत महत्यपून है यदि हम मौसम वग्यानिकों के जो टर्म्स हैं, जो शब्द यूज़ करते हैं, यदि उनको देखें तो बहुत सारे शब्द जो हैं, वो यूज़ करते हैं, जो प्रोग्रेसिवली साइक्लोन फॉर्मिशन की तरफ बढ़ते हैं सबसे पहले, यदि आप किसी सिनॉप्टिक चार्ट को देखें, कोई ऐसा वेदर मैप देखें, तो आप पाएंगे कि कई जगे लिखा होता है, लो प्रेशर अब भुगोल के अध्धन करने के नाते या भुगोल के विद्यार्थी होने के नाते आप सबी को पता होना चाहिए, ये लो प्रेशर क्या होता है या कई जगे high pressure लिखा होता है तो low pressure बचो एक area है उसमें जो वाईू दाब है वो relatively कम है as compared to दूसरे area मतलब low pressure area या high pressure area एक relative word है जब हम दूसरे area से उस area के तापमान को या वाईू दाब को compare करते हैं तो low and high जो है वो identify होता है climate logist कहते हैं कि एक ऐसा area low classify होता है जिसकी में wind speed जो है 31 km से कम होती है 31 km per hour की speed से कम होती है और वाईू दाब जो है दूसरे छेत्र की तुलना में कम होता है low pressure area से थोड़ा सा और जदी intense वाईू दाब कम हो जाए तो उसको हम कहते हैं depression depression एक ऐसा शब्द है जो आप बहुत बार synoptic charts में देख सकते हैं इनकी speed जहां पर हवा की speed होती है 31 to 61 km per hour और वाईुदाब कम होता है जब वाईुदाब और भी कम हो जाता है तो फिर उसको हम disturbances के रूप में classify करते हैं आपने बहुत बार सुना होगा हम एक शब्द यूज़ करते हैं western disturbance तो वो ये वाला disturbance है उसी तरह disturbances जब और intense हो जाएं जब wind speed और बढ़ जाए तो उनको हम cyclones classify करते हैं cyclones यानि चक्रवात एक ऐसा शब्द है जिसमें wind speed 119 km पर hour से अधिक होनी चाहिए और जो प्रेशर है वो काफी कम होना चाहिए cyclones के बाद यदि हम और आगे चलें तो super cyclones classify होते हैं ये super cyclones वो areas होते हैं जो intense low pressure के होते हैं जहां wind speed और भी अधिक होती है as compared to cyclones आपने 1999 का super cyclone Odisha में जरूर सुना होगा जब wind speed बहुत ही rapid थी बहुत ही fast तो इस तरह है जो हम शब्द यूज कर रहे हैं जिसके बारे में हम पढ़ेंगे cyclone वो एक ऐसा low pressure area है जो progressively develop होता गया और जिसकी wind speed जो है वो 119 km per hour से जादा है और काफी तेज हवा चलती है तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हवा जो है हमेशा गतिशीन रहती है कई बार हवा जो है घुणन करते हुए चक्र के रूप में चलती है जब बीच में निमनेदाव केंदर और बाहर उच्चेदाव होता है तो इस तरह से चक्रवात का निर्मान होता है चक्रवात बिसिकली एक ऐसी आईसो बास होती है जो सरकुलर होती है जिनके अंदर लो प्रेशर एरिया होता है और बाहर हाई प्रेशर हवा आप जानते हैं कि हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलती है तो इस तरह बाहर से केंडर की ओर चलती है और ये हवाएं चक्रवात का निर्मान करती है यहाँ पर जो मूल बात ध्यान देने की है कि वेदर मैप पर जो है जो कि आईसो बार्स किची होती है तो जहां कहीं सर्कूलर आईसो बार्स का फॉर्मेशन हो जिसके अंदर लो प्रेशर और बाहर हाई प्रेशर हो तो उसे हम चक्रवात की संग्या देते है चक्रवातों में जो हवा की मूव्मेंट है वो कौरियोनिस फोर्स से प्रभावित होती है यदि हम देखें तो उतरी गोलाद में जो हमारे साइक्लोंस है उनके उनमें विंड डारेक्शन जो है एंटी क्लॉक्वाइज होती है वहीं साउधन हेमिस्फियर में जो साइक्लोंस में विंड डारेक्शन है वो क्लॉक्वाइज होती है चक्रवात का आकार और उसका जो शेप है वो अलग-अलग हो सकता है गोल भी हो सकता है वी शेप भी हो सकता है और ये सभी के सभी जो चक्रवात हैं या जो low pressure area हैं जो western disturbances हैं इनको हम atmospheric disturbances में classify करते हैं जो normal जो हमारी मौसमी घटनाए हैं उनसे अलग किसी विस्थान के मौसम और जलवायू को प्रभावित करती हैं हम अपनी इस class में देखेंगे कि चक्रवात जो हैं मौल रूप से दो प्रकार के होते हैं एक को कहते हैं सीतोष निकटी बंदे चक्रवात यानि temperate cyclones जो friends के formation के कारण निर्मित होते हैं जैसा हमने पीछे देखा और दूसरी तरह के cyclones होते हैं जिनको हम उश निकटी बंदे कहते हैं यानि thermal cyclones कहते हैं thermal origin के कारण originate होते हैं tropical cyclones होते हैं तो यहां फिर आपके सामने दो diagram दिये हैं पहले में general circulation of wind दिखाने की कोशिश की है और दूसरे में चक्रवातों के निर्मान या वितरन को दिखाया गया है आप देखें चक्रवात जो हैं एक green color से दिखाये गय cyclone है ओश निकटीबंदी चक्रवात हैं वहीं जो black color से दिखाये गए हैं वो सारे के सारे चक्रवात चीतोश निकटीबंदी चक्रवात हैं अब यदि हम इसी को overlap करके देखें हमारे general circulation of wind से तो आप आएंगे कि equator पे जो हमारे cyclones से उनका निर्मान नहीं होता जो कि यहां प जहां पर दो different characteristics की air masses मिल रही हैं जहां tropical जो front है उसका निर्मान हो रहा है उसके कारण आपके जो जो बीच वाले tropical cyclones से उनका निर्मान हो रहा है वहीं जब हम middle latitude की तरफ चलते हैं जहां पर sub polar region में जो friends का निर्मान हो रहा है वहां पर polar winds and westerlies converge हो रही है यानि दो different characteristics की air masses converge हो रही है यहां पर frontogenesis हो रहा है जिसके कारण cyclones form हो रहे हैं और इस region में दोनों ही है mesphere में जो cyclones generate हो रहे हैं उन्हें हम शीतोषण कटी बन्दे चक्रवात या temperate cyclone या extra tropical cyclones भी कहते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं temperate cyclones की, extra tropical cyclones की या शीतोषण कटी बन्दी चक्रवातों की तो जैसा हमने पीछे देखा कि जो हमारे शीतोषण कटी बन्दी चक्रवात हैं मुल्रोप से उन स्थानों पर उत्पन हो रहे हैं जहां धुरूविये पवने और जहां पर पच्वा पवने हैं यानि polar winds हैं और westerly wind हैं converge हो रही हैं यह दोनों ही air masses जो हैं वो different kind of property के हैं जहां जो polar air masses हैं वो cold हैं dry हैं वहीं जो western leaves हैं वो warm हैं और humid हैं जिसके करण दोनों में एक front का निर्मान होता है और इस जगे जो शीतोषण कटी बन्दे चक्रवात हैं वो बन्दे हैं क्योंकि यदि आप wind का drag देखें तो यहां पर आपको ऐसा लगेगा कि धक्का जो है wind drag जो है वो west to east की तरफ है इसलिए यह सारे चक्रवात west में form होते हैं और eastward मूव करते हैं जितने भी शीतोषण कटी बन्दे चक्रवात हैं उनकी उत्पत्ती का कारण fronts माने जाते हैं इसलिए हम कहते हैं कि जो शीतोषण कटी बन्दे चक्रवात हैं वो frontal origin के होते हैं यह चक्रवात डोनों ही गोलार्डों में 35 डिग्री से 55 डिग्री अक्षान्सों के मद्धे मिलते हैं और जहां जैसा मैंने पहले बताया कि यहां पर आगर आप wind का drag देखें जो पछवा पवनों के कारण पश्चिम से पूरव की ओर चलता है इसलिए यह सारे के सारे साइक पश्चिम से पूरव की ओर गतिशील रहते हैं शीत्रितु में इनका प्रभाव अधिक होता है अधिक विक्सित होते हैं तो इस तरह है इनके उत्पत्ती का जो मूल कारण है वो ठंडी और गर्म जो दो विप्रीद गुड़ों वाली वायो राशियों के मिलने के कारण होत अब यदि हम इनके करेक्टरस्टिक्स की बात करें तो जितने भी शीतोष्णिक टिबंदी चक्रवात हैं उनमें दाप्रवणता यनि जो प्रेशर ग्रेडियंट है वो कम मिलता है जो समदाब रेखाए होती है आईसो बार लाइन्स होती है वो भी शेप्ड होती है ये जल और ठल दौनों पे विक्सित होते हैं इनमें वायू का वेग जो है उश्णिक टिबंदी चक्रवातों की तोलना में कम होता है शीतोष्णिक टिबंदी चक्रवात अधिकतर शीत रितों में उत्पन होते हैं और साथी साथ वर्षा करते हैं और काफी दिनों तक चलते हैं औ हमारी जोग्रफिक के अंतर, क्लामेट लॉजी के अंतर एक सिधान्त है जिसको पोलर फ्रेंट थेयोरी कहते हैं यह पोलर फ्रेंट थेयोरी 1918 में जरकनीज द्वारा दी गई और यह थेयोरी जो है सितोष्ट कर्टीबन दे चक्रवातों की उत्पत्ती का जो मूल आधार है वो वाताग्रहों को मानती है तो इस तरह आप देखें के नॉर्डन एंड साव्डन हेमिस्वेर में दोनों जगे जो हमारा मिड लेटिट्यूड का एरिया है खास और से सबपोलर एरिया है उस सबपोलर एरिया में cold and dry winds के interaction के कारण यानि cold air mass और जो हमारा dry air mass है warm air mass है दोनों के interaction के कारण sequential stage में जो air है वो circular move करने लगती है इस तरह progressively different stages से होते हुए cyclones का निर्मान होता है दूसरी तरह के चक्रवात हैं जिनको हम tropical cyclones कहते हैं यह tropical cyclones वो तूफान है जो धर्टी पर सबसे तेज चलने वाली हवाएं होती है जिनका origin thermal origin होता है इस thermal origin से अभी इप्राइब बच्चों यह है क्योंकि हमने अपने पीछे जब हमने humidity वाला chapter पढ़ा था तो मैंने आपक पर एकी energy होती है जिसको latent heat कहते है लेटेंट heat वो उश्मा होती है जो जल के एक रूप से दूसरे रूप में बदलने से यानि solid से liquid या liquid से gas में बदलने से या तो प्रयोग में आती है या release होती है यह energy में जो latent heat होती है इसी में एक latent heat होती है latent heat of condensation वो tropical cyclones के formation में बहुत महत पूर्ण योगदान निभाती है आप इसको ऐसा समझ सकते हैं कि latent heat of condensation जो है वो उस पेट्रोल का काम करती है उस driving force का काम करती है जो cyclones में उस निकटिवन दे चक्रवातों के निर्माण में एहम भूमिता निभाती है उस निकटिवन दे चक्रवात जो है पांच दिगरी से 30 दिगरी उत्तरी और इसी तरह 5 दिगरी से 30 दिगरी दक्षिनी अक्षांसों के बीच में उत्पन होते हैं और जो equator है उसमें 5 से 8 दिगरी के बीच वाले में छेतर में कोई भी उस निकटिवन दे चक्रवात विक्सित नहीं होता क्योंकि यहाँ coriolis force कम होता है और whistling effect ना जाने के करण हवाँ के गोल गती से ना गूमने के कारण यहाँ पर चीतो उश्ना कटिवन दे चक्रवात नहीं आते हैं तो इनका जो गती है वो कम हो जाती है यहां ध्यान देने योग के बात है कि स्तलिय भाग पर आने पर जो हमारे उश्निकटी बंदी चक्रवात हैं उनकी गति कम हो जाती है इसको landfall कहते हैं लेकिन landfall के बाद भी इनका disastrous जो impact है विंड स्पीड है अभी भी normal विंड स्पीड से काफी अधिक होती है जो उश्निकटी बंदी चक्रवात हैं उनका ITC-Z से भी गहरा संबल्द होता है ITC-Z का अनुसरन करते हुए यह अपनी formation की स्तिती है बदलते रहते हैं और ITC-Z और जो Coriolis प्रभाव है उसी के कारण यह circular movement originate करा पाते हैं और इनकी जो direction होती है speed होती है movement की वो भी इसी बात पर निर्भर करती है कि ITC-Z यानि Inter-Tropical Convergence Zone की location कहां पर है अब जैसा हमने पीछे सीतोष्निकटी बंदी चक्रवात में देखा कि सीतोष्निकटी बंदी चक्रवात में समदाब रेखा हैं जो हैं V-shape भी हो सकती हैं यहां उश्निकटी बंदी चक्रवात में circular आपकी समदाब रेखाएं होती हैं और यदि इनकी गती की बात करें तो जो दिशा है इनकी movement की गती रों बहुते जो होती है जो movement की दिशा है वो पूरव से पस्चिन की तरफ है क्योंकि यह व्यापारिक हवाओं के छेतर में आते हैं और व्यापारिक पावनों का आप यदि ड्रैग देखें तो यह पूरव से पस्चिन की ओर ले जाता है यह चक्रवात जो है हमेशा गती शील नहीं रहते कई बार एक स्थान पर रुक जाते हैं जिसके कारण उस जग हिंद महासागर और इसी तरह आस्ट्रेलिया न्यूजिलेंड के छेतर में भी उत्पन होते हैं तो आपके सामने फिर से एक बार वही डाइग्राम है जो मैंने पीछे दिखाया आप देखें यहां पे सर्कूलर एरिया है जो एरिया कवर हो रहा है और इसके बीच में एक आ करें तो जो ट्रॉपिकल साइकलोंस है इनका एरिया असी से 300 किलो मेटर तक का होता है कभी कभी चोटे भी होते हैं आकार में लेकिन इनकी विंड स्पीड जो है हरीकेन टाइफून बहुत अधिक होती है यदि हम देखें तो यह जो है स्तल भाग की अपेक्षा सागरों पे तेजगती से चलते हैं जैसे इस तले भाग पराते हैं इसको लैंड फॉल कहा जाता है लैंड फॉल में इनकी स्पीड जो है कम हो जाती है ये डिग्रेड होने लग जाते हैं खतम होने लग जाते हैं जितने भी हमारे ट्रॉपिकल साइकलों है उनकी मुवमेंट जो है पू ना की frontal course इसी तरह जो tropical cyclones हैं कई बार एक स्थान पर काफी दिनों तक रुप जाते हैं जिसके करएंड व्यापक वर्षा होती है और center में low pressure area होने के करएंड बहुत देजगती से हवाँ चलने के करएंड व्यापक लुपसान पहुचाते हैं तो इस तरह आपके सामने northern hemisphere का cyclone और southern hemisphere का cyclone दिखाया हुए है आप देखें डौनों के बीच में low pressure area है जब हम northern hemisphere के cyclone को देखते हैं तो इसके बीच का जो low pressure area है यहाँ पे जो wind direction है वो anti-clockwise है जिनको हम counterclockwise कहते है वहीं जब southern hemisphere में कोई cyclone originate होता है तो बीच में low pressure area होता है बाहर high pressure लेकिन wind की जो direction होती है वो clockwise हो जाती है आप देखें थोड़ा-थोड़ा तिर्शी जैसे घड़ी की सुईयां घूमती है ना उसी तरह उसको clockwise कहते हैं और घड़ी की सुईयां जिस तरह घूमती है उसके opposite को हम counter clockwise या anti clockwise direction कहते हैं तो ये आपके सामने दोनों हेमिस्फियर के चक्रवात हैं दोनों ही बहुत intense cyclones हैं और आप देखें कि अभी जो water body के उपर हैं और धीरे-धीरे जो आपका left hand side वाला है उसमें अभी landfall होनी की संभावना है जल्दी ही वो जमीन के उपर आने वाला तो इस तरह जो उश्निकटी बंदी चक्रवात होते हैं उनके बहुत सारे local names भी होते हैं यदि आप देखें चक्रवात एक ऐसा शब्द है जो Indian subcontinent में यूज़ किया जाता है इसी तरह चक्रवातों के लिए ये टाइकून नाम का जो शब्द है वो चाइना सी के लिए यूज़ किया जाता है इसी तरह हरीकेन बे आफ मेक्सिको का रीजिन में और विली विली ज ऑस्टेलियन न्यूज़िलान वाले रीजिन में यूज़ किया जाता है ये जो छोटे प्रशने आते हैं जो तापमान और वर्षा के वितरन पर व्यापक असर डालती है अब इस स्लाइड में हम देखेंगे कि जो ऊश्निकटी बंदी चक्रवात है या सीतोश्निकटी बंदी चक्रवात है दोनों में अंतर क्या होता है तो जहां उष्णिकटिबंदी चक्रवादों की बात है यह उष्णिकटिबंदी छेतर में मुलूप से 5 दिग्री नौट से लेकर 30 दिग्री नौट साउथ के बीच में उत्पन होते हैं उसी तरह शीतोष निकटिबंदी चक्रवाद जो है 35-50 दिग्री दोनों गुलार्दों में उत्पन होते हैं जैसा मैंने बताया कि उस्निकटिबंदी चक्रवाद थर्मल ओरिजिन के होते हैं वहीं सी तो उष्णिकटिबंदी चक्रवाद जो है, frontal origin के होते हैं, उष्णिकटिबंदी चक्रवाद जो है, महासागरों के उत्पन होते हैं, वहीं सी तो उष्णिकटिबंदी चक्रवाद जायतर भू भाग पर भी उत्पन होते हैं, लेकिन ये महासागरिय भाग पर भी उ जब जमीन पर आते हैं, लैंड फॉल करते हैं, तो उनकी इंटेंसिटी स्पीड कम हो जाती है, जब कि शीतोषिन चक्रवातों पर इसका व्याफ़क तुभाव नहीं पड़ता है, जब हम उस्निकटिबंदी चक्रवातों के देखें, तो उतमें एक आई ओफ साइक्लोन मिलत होती है, ब्राइड संशाई होता है, और यहां पर अभी तुफान नहीं आया पहुचा होता है, तुफान के बीच का जो एरिया है, यह आई ओफ साइक्लोन के लाता है, और यह उस्निकटिबंदी चक्रवातों की विशिष्टा है, वोई शीतोषिन चक्रवातों में आई ओ करते हैं, उस्निकटिबंदी चक्रवात जो है, पूरव से पश्चिम दिशा की ओर चलते हैं, वहीं शीतोषिन कटिबंदी चक्रवात जो है, पश्चिम से पूरव दिशा की ओर अगरसर रहते हैं, आटमा पॉइंट यादी हम देखें, तो इसमें जो उस्निकटिबंदी चक्रवात हैं, जो सबसे ज्यादा इंटेंस wind pattern and wind speed है, वो उश्निकटीबंदी चक्रवातों की है, शीतोश्निकटीबंदी चक्रवात जो हैं, उतने अधिक गती वाले wind वाले नहीं होते हैं, उश्निकटीबंदी चक्रवात छोटे होते हैं, लेकिन powerful होते हैं, वहीं शीतोश से जो pressure gradient है वो हमारे tropical cyclones में बहुत intense होता है वही temperate cyclones में ये pressure gradient बहुत slow होते हैं जिसके कारण उतिनी तेजगती से हवा नहीं चलती जितनी ऊच्ण activities लिए चक्रवातों में चलती है चक्रवातों की भाती ही हमारी धर्ती पर एक और तरह का wind pattern बनता है जो यहां पढ़ना बहुत महित पूर्ण है जिसको हम anti-cyclone कहते हैं anti-cyclone यानि चक्रवातों से विफरीत दशा होती है जो चक्रवात होते हैं जहां उनके बीच में low pressure area होता है वहीं पृती चक्रवात यानि anti-cyclones में center जो है high pressure का होता है और wind अंदर से बाहर की तरफ चलती है इनके परिणाम स्वरूप वायू में इस्थिरता आती है जहां जहां anti-cyclones का formation होता है वहां वहां बचों हमेशा इस्थिरता रहती है वहां वर्षा नहीं होती है वायू में जो हवा है वो एडवेक्टिव होने की बजाए मतलब उपर की तरफ मूव करने की बजाए वर्टिकली मूव करने की बजाए वो downward मूव करने लगती है convective नहीं रहती हवा ascending नहीं होती descending हवा हो जाती है जिसके कारण जो stability atmosphere में आती है जो प्रती चक्रवात होते हैं वो बहुत तेज हवा भी नहीं लाते हैं और ना केवल वर्षा नहीं वर्षा करते हैं यानि ना हवा चलती है तेज और नहीं वर्षा होती है और यह मूल रूप से उन स्थानों पर उत्पन होते हैं जहां हवा दो different direction में diverge हो रही है पीछे हमने दिखा के cyclones वहां बनते हैं जहां frontogenesis होता है यानि दो different direction से आके हवाएं converge हो रही है वहीं जहां frontolysis होता है वहां anti-cyclonic conditions बनती है यह आपके सामने दोनों जो हमारे hemisphere है northern hemisphere में जो anti-cyclone है उसकी wind direction जो है clockwise होती है वहीं southern hemisphere में anti-cyclone की wind direction होती है वो anti-clockwise होती है तो यह भी आपको पता होना चाहिए कि कैसे move हो रही है डाइग्राम जिरूर दिखना है आपको ताकि आपको wind pattern का अंदाजा लग पाए तो इस तरह students हमने अपने इस chapter में दिखा कि cyclones क्या होते हैं cyclones किस तरह से climatic extremes होते हैं किस शब्द से cyclone का sequential origin क्या होता है cyclones, tropical cyclones कैसे originate होते हैं temperate कैसे originate होते हैं क्या उनकी characteristics होती है हमने देखा साथी साथ हमने अपनी class में ये भी देखने का प्रयास किया कि दौनों के बीच में क्या अंतर होता है जहां tropical cyclones सबसे intense storm होते हैं बहुत ज़्यादा speed में wind होती है और बहुत ज़्यादा rainfall कास करते हैं वहीं जो temperate cyclones होते हैं वो stability ज़्यादा होती है उनमें वो कम wind speed को cause करते हैं और rainfall भी बहुत कम cause करते हैं यहां एक भारत के perspective की एक बात मैं और बताना चाहूंगा हम सदी कहते हैं कि हम जिस छित्र में रहते हैं खासतर से उत्तर पश्चिनी भारत यहां पर सदियों में वर्षा होती है यह सदियों की वर्षा western disturbances की rainfall होती है और यह western disturbances मोल रोट से शीतोष्ण कटिवंदी चक्रवात होते हैं जो भूमद सागर के उपर originate होते हैं और जो हमारी jet stream है उनके अंतर होते हुए पूरे के पूरे उत्तर पश्चिनी भारत पर वर्षा करते हैं यह जो वर्षा होती है यह western disturbances की rainfall शीतोष्ण कटिवंदी चक्रवात के कारण भारत में होती है इसी तरह भारत में गर्मियों के समय मोल रोट से जो हमारा अगस सितंबर का महिना है इस समय जो हमारे महासागरिय भाग है हिंद महासागर है चाय अरब सागर है चाय बंगाल की खाड़ी है यहां जो चक्रवात उत्पन होते हैं उनको हम उश्ण कटिवंदी चक्रवात कहते हैं तो भारत के प्रस्पेक्टिव में दोनों ही तरह के cyclones इंडिया में आते हैं सर्दियों में शीतोष्ण कटिवंदी चक्रवात रेस्टन डिस्टर्वेंस के रूप में और वहीं गर्मियों में ट्रॉफिकल साइक्लोंस जो हैं वो हमारे एरिया को कवर करते हैं अब जब हम long answer type question और short answer type देखें तो आपके पास बड़े ही simple questions हैं वही questions हैं जो हमने पीछे class में discuss किये हैं What are cyclones? चक्रवात क्या होते हैं? बिल्कुल आपको पता है कि यह ऐसी जो wind pattern होता है जो circular होता है जिसमें हमारी जो आईसो बाज हैं वो circular होती है अंदर low pressure होता है, बाहर high pressure, हवार बाहर से अंदर की तरफ चलती है इसी तरह tropical cyclone की दो characteristics बतानी है आपको anti cyclone की properties बतानी ही क्या होते हैं anti cyclone तो बड़ा ही simple है, cyclone के opposite जो हैं, वो anti cyclones है आपको बताना है कि typhoon कहां originate होते हैं और उसी तरह आपको बताना है कि willy-willies कहां उत्पन्न होते हैं यदि हम बड़े प्रश्णों की बात करें तो चक्रवाद क्या होते हैं, वो किस तरह बनते हैं आपको बताना है और दूसरे प्रश्ण में आपको उसनिकटिबंदी चक्रवाद और शीतो उसनिकटिबंदी चक्रवाद में अंतर स्पस्ट करने हैं जो हमने पीछे क्लास में देखा था तो इस तरह बचो हमारी जो आज की क्लास है मैं एक बार फिर से आपको बताना चाहूँगा कि हमारी एक क्लास एक सिक्वेंशी क्लास है आपको जो पढ़ना है तो आपको सबसे पहले एर मासिस के बारे में पढ़ना है एर मासिस के उपर फ्रेंट्स पढ़ने हैं यह फ्रेंट्स से ही आप जानते हैं कि जो हमारे साइकलोन का फॉर्मिशन होता है इस तरह है ये तीनों जो चीजे हैं, air mass, front and cyclone, they are highly interrelated, they are sequential stage of development, तो आपको पहले air mass उनकी property पढ़नी है, then आपको front formation, frontogenesis पढ़ना है, frontolysis पढ़ना है, then आपको चक्रवातों के बारे में आना है, cyclones, tropical and temperate cyclones पढ़ने हैं, तो इस तरह है, ये sequential ही आपने पढ़ने हैं, तो इस तरह है बच्चों, आज की class में इतना ही, आपकी जो भी प्रश्न हैं, जो भी सुजाव हैं, आप में से जुड़ सकते हैं, आपके प्रश्नों का, शंकाओं का समधान करने मुझे बड़ी खुशी होगी, आज के लिए इतना ही धन्यवाद हैं,